इस वीडियो में आपके लिए बताऊँगा कि हम Microsoft Office में हिंदी में टाइपिंग कैसे करते हैं जैसे कि जब भी हम कोई डाकुमेंट्स बनाते हैं या फिर कोई Excel Seed बनाते हैं या फिर कोई Presentation बनाते हैं तो हम उसमें हिंदी में टाइपिंग कैसे कर सकते हैं कुछ कारह एंसे होते हैं जो कि हमें हिंदी में हिं करना होती हैं इस वीडियो में आपके लिए बताऊँगा जिससे कि आप Microsoft Office को ओपन करने के बाद यहां से हम प्लस फर क्लिक करेंगे प्लस फर क्लिक करने के बाद यहां से हम डाकुमेंट्स फर क्लिक करेंगे डाकुमेंट्स फर क्लिक करने के बाद यहां से हम बड में कोई ब्लेंक डाकुमेंट्स लेते हैं अब हमारे पास एक blank documents open हो चुका है अब यहां पर हम जो भी कुछ type करेंगे तो वो हमारा English में होगा अब यहां पर आप देख सकते हैं मैं कुछ type करता हूं तो यह मेरी typing जो है English में हो रही है अगर हमें यही typing हिंदी में करना हो तो हम कैसे कर सकते हैं इसके लिए अभी आप देख सकते हैं मेरे पास जो कीवोड है वो Google का है जी वोड यह मैं यूज कर रहा हूं मेरे मोवाइल में अभी वैसे तो यह हमारे मोवाइल में पहले से डाउनलूड रहता है अगर आपके मोव प्लेज ल् ACTर से डाउनलूड कर सकते हैं इस एप्सकों अब यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर प्लेकाइब अपर हूं मुख सकते हैं हमारे कीवोड में हमें जिस भी लैंगवेज में typing करने जैसे कि हिंदे अंगले यह और दो और रख लैंगवेज यहां पर हूंIt क् आप देख सकते हैं मेरे पास यह लेंग्वेज जीवोड में एड है जैसे कि हिंदी इंग्लिस यह देवनगरी यह मेरे कीबोर्ड में एड है मैं इन भासाओं में मेरे मोबाइल के कीबोर्ड से जो है टाइपिंग कर सकता हूं अब हम Microsoft Office में जाएंगे अब आप देख सकते हैं Microsoft Office में हैं अब यहां से हम इस एरो पर क्लिक करेंगी यहां पर इस एरो पर क्लिक करने के बाद यहां से हम होम बटन में जाएंगी इस होम बटन में आप देख सकते हैं यहां हम लेंग्वेज पर क्लिक करेंगी तो यहां पर हमारे पास ऐसा कोई उप् हिंदी फॉन डाउनलोड कर सकें अब यहां से हम सामने लेंगवेज का साइज चुन सकते हैं हमें जिस भी साइज में टाइपिंग करना है अब हमें हिंदी में टाइपिंग करना है तो यहां पर हम डबल टेप करेंगी यहां डबल टेप करने के वाद हमार पास कीबोड आ जा लिए यहां पर दखेंगी हम यहां से हमें जिस भी लेंग्वेज में टाइपिंग करना है उस लेंग्विज को यहां से हम सेलेक्ट कर सकते हैं जैसे कि मैं यहां से हिंदी इंडिया से फिकरना इसलेट करूंगा तो यहां पर आप देख सकते हैं हम अपर हमारे पास जो हिंदी इंडिया का जो कीवोड आपको हो चुंका है अब हम यहां से जो भी टाइपिंग करना है वो उसकें इसी तरह से अगर एग्वर भी language change करना है तो यहां से हम इस icon पर क्लिक करेंगे तो हमारी जो language है चेंज हो जाएगी यहां पर अब आपके लिए typing के लिए सबसे सही option है voice typing अब यहां पर हम voice typing को करकर देखते हैं अब यहां पर आप देख सकते हैं मैं इस mic पर क्लिक करूँगा अब आप जो भी कुछ बोलेंगे वो clearly यहां पर लिखा जाएगा अब यह English में लिखा रहा है अगर हमें Hindi में लिखना है तो यहां से हम language को change करेंगे मैं voice typing को बंद करता हूं अब यहां से मैं language change करूँगा यहां से मानलीजी में हिंदी इंडिया करता हूं और अब मैं voice typing करता हूं अब आप देख सकते हैं हमारी जो typing है वो हिंदी में होगी हम जो भी कुछ बोल रहे हैं वो clearly लिखा रहा है यहां पर आप देख सकते हैं अब यहां पर मैं select all करके font का size change करूँगा इस तरह से आप voice typing कर सकते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही काम में आने वाली है पर आपके लिए जो भी कुछ लिखना है वो आपके लिए यहां पर बोलना है और आपकी जो typing है वो बहुत ही आसानी से हो जाएगी इस तरह से आप Microsoft Office में Hindi phone का उप्योग कर सकते हैं और आप किसी भी documents को Hindi में type कर सकते हैं कि आपके लिए बहुत हैं